फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे गेहूं के आटे से बहुत ही हेल्दी और यूनिक ब्रेकफास्ट। इसे आप डिनर, लंच या फिर बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हो। यहाँ तक आप इसे टी टाइम में भी एंजॉय कर सकते हो। खाने में ये बहुत ही मज़ेदार लगता है, बच्चे हों या बड़े सब इसे मांग मांग कर खाएंगे।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं काजोल और आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल mk Kajol's Kitchen में। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
फ्रेंड्स, इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ली है दो मीडियम साइज की बारीक कटी हुई प्याज। इसी के साथ चाहिए एक मीडियम साइज की बारीक कटी हुई शिमला मिर्च। इसकी जगह आप हरी प्याज भी यूज कर सकते हैं। साथ में हम लेंगे दो से तीन हरी मिर्च। इसमें हम जो भी चीज़ें ऐड करेंगे सब बारीक कटी होनी चाहिए। थोड़ी सी हरी धनिया के पत्ते और दो मीडियम साइज के टमाटर। अब इन सभी चीज़ों को हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साथ में ऐड करेंगे हम ग्रेट करी हुई पाँच से छः लहसुन की कलियाँ। आप इसे कूट कर भी ले सकते हैं। आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच लिया है मैंने तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर, यानी कि नॉर्मल जो हम खाने में यूज करते हैं। आधा चम्मच जीरा पाउडर ऐड करेंगे, एक चम्मच या स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आपके पास कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, बट इससे कलर बढ़िया आता है। और लहसुन की जगह आप इसमें एक चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं, उससे भी टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। अब इसमें ऐड करेंगे हम आधा कप बेसन। फ्रेंड्स, ये recipe हेल्दी होने के साथ बहुत ही टेस्टी होने वाली है। इसके आगे आप मोमोज़ खाना भूल जाओगे। अब हम बेसन को पहले इन सभी चीज़ों के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसके बाद इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे। एक बार में सारा पानी नहीं ऐड करेंगे क्योंकि हमें ये घोल एकदम गाढ़ा तैयार करना है। तो अच्छे से इन सभी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। अगर आपको लगता है पानी की और ज़रूरत है तब आप इसमें और पानी ऐड कर लीजिएगा। अभी बेसन हमारा अच्छे से मिक्स नहीं हुआ है, इसलिए इसमें हम थोड़ा सा और पानी ऐड करेंगे। इसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा घोल तैयार हो चुका है। तो ये देखिए, इसी तरीके से आपको एकदम गाढ़ा घोल तैयार करना है। घोल बिल्कुल भी पतला नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पर लिया है मैंने गेहूँ का आटा। आटा मैंने पहले से गूँथ के रखा था। तो अगर आपके पास भी आटा पहले से तैयार है तो ये recipe सिर्फ आप दस मिनट में बना सकते हैं। और इसे अगर आप और टेस्टी बनाना चाहते हैं तो इसकी जगह आप मैदा भी ले सकते हैं या फिर आधा मैदा और आधा आटा भी ले सकते हैं। बट मैं इसे डिनर में बना रही हूँ तो इसलिए डिनर तो हेल्दी ही होना चाहिए। तो यहाँ पर मैंने आटे की लोई बनाकर उसमें सूखा आटा लगा लिया है। इसके बाद हम इसे रोटी की तरह बेल लेंगे, जैसे आप नॉर्मल रोटी बनाते हैं ना, बिल्कुल इस तरीके से। और हाँ, आटा हमारा एकदम सॉफ्ट होना चाहिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने इसे बेल लिया है। रोटी आपको ना तो बहुत ज़्यादा मोटी रखनी है और ना ही ज़्यादा पतली।
अब हम इसमें अपनी बेसन वाली स्टफिंग स्प्रेड करेंगे, इसको अच्छे से फैलाएंगे। आप देख सकते हैं बेसन हमारा एकदम ठीक है। टमाटर की वजह से ये थोड़ा सा और पतला हो गया है। आप कोशिश करें कि घोल इससे थोड़ा सा गाढ़ा ही रहे। तो चलिए हम इसको अच्छे से फैला देते हैं। ज़्यादा किनारों तक नहीं फैलाना है, नहीं तो फिर फोल्ड करने में प्रॉब्लम आती है। तो यहाँ पर मैंने इसे अच्छे से फैला दिया है। ये थोड़ा सा किनारे तक आ गया था, इसलिए थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही थी। तो आप कोशिश करें कि किनारे थोड़े से छोड़ के ही रखें। तो चलिए इसे हम एक प्लेट में रख लेते हैं और इसी तरीके से मैं आपको दूसरा रोल बनाकर दिखाती हूँ। वो एकदम परफेक्ट बनेगा। इसमें थोड़ा सा साइड में लग गया था, आप देख सकते हैं। तो अब हम सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे। आटे की लोई लेंगे, उसका पेड़ा बनाएंगे और इस पर सूखा आटा लगाकर इसे हम रोटी की तरह बेल लेंगे। इसके बाद हम इसमें बेसन वाली स्टफिंग फिल करेंगे। तो ये देखिए, इस बार मैं ज़्यादा नहीं फैलाऊंगी, इसे थोड़ा सेंटर में ही रखेंगे, तभी रोल ज़्यादा अच्छे से बन पाएगा। तो घोल को हम रोटी के ऊपर अच्छे से स्प्रेड कर देंगे, किनारे छोड़ के रखेंगे और इसका रोल तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से फैला दिया और किनारे थोड़े से छोड़ रखे हैं। अब इसको हम ऐसे रोल कर लेंगे, बहुत ही आसानी से रोल हो जाता है। तो इसी तरीके से आप सारे रोल बनाकर तैयार कर लीजिए। इस बार आप देख सकते हैं बिल्कुल भी बैटर बाहर नहीं आया है, एकदम अच्छा रोल तैयार हुआ है। तो ये देखिए यहाँ पर हमारे दो रोल तैयार हो चुके हैं। इसी तरीके से हम सारे रोल बनाकर तैयार कर लेंगे। बेसन वाली स्टफिंग जो हमने तैयार करी है, इस स्टफिंग से आप आठ से नौ रोल बनाकर तैयार कर सकते हैं। बट अभी मैं आपको तीन रोल ही बनाकर दिखा रही हूँ, बाकी मैं बाद में बनाऊंगी क्योंकि जाली में सिर्फ तीन रोल ही आएंगे। अब हम एक बड़ा सा पतीला लेंगे, आधे पतीले तक हम पानी भरेंगे और पानी में अच्छा सा उबाल आने देंगे। इसको ढक देंगे हम। गैस की फ्लेम आप हाई रख सकते हैं। अब जब तक पानी में उबाल आ रहा है हम छन्नी को ग्रीस कर लेते हैं अच्छे से। तो यहाँ पर मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है, इसको छन्नी के ऊपर अच्छे से ग्रीस कर देंगे ताकि रोल चिपके नहीं। इस तरीके से छन्नी अधिकतर हर किसी के घर में होती है, बट अगर आपके घर में नहीं है तो आप इडली का सांचा ले सकते हैं या फिर अपनी तरीके से किसी भी तरह स्टीम कर सकते हैं। तो छन्नी में अच्छे से ऑयल लगाने के बाद हम इसमें अपने रोल ऐड कर देंगे। ध्यान रहे रोल में थोड़ा सा गैप होना चाहिए ताकि स्टीम सभी रोल में अच्छे से लग पाए। अब हम आधा चम्मच ऑयल या घी लेंगे, इसे सभी रोल के ऊपर अच्छे से लगा देंगे। इससे हमारे रोल एकदम सॉफ्ट बनेंगे। वैसे आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं, इसे डायरेक्ट ही स्टीम कर सकते हैं। तो इधर हमारे पानी में स्टीम आनी स्टार्ट हो गई। आप देख सकते हैं पानी हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम छन्नी को पतीले के ऊपर ऐसे रख देंगे और इसे किसी भी प्लेट से अच्छे से ढक देंगे ताकि स्टीम ज़्यादा बाहर ना आए। अब इसे हम हाई फ्लेम पर पाँच से दस मिनट अच्छे से पकने देंगे। तो जब तक रोल हमारे पक रहे हैं तब तक हम होटल वाली हरी चटनी तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए हम लेंगे थोड़ी सी फ्रेश हरी धनिया, थोड़ी सी पुदीने के पत्ते, तीन से चार हरी मिर्च, छः से सात लहसुन की कलियाँ, एक चम्मच भुना हुआ जीरा, आधा इंच अदरक, एक मीडियम साइज की प्याज, दो पिंच हींग, थोड़ा सा काला नमक, आधा चम्मच या स्वाद अनुसार नमक। अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से पीस लेंगे एकदम बारीक। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने सभी चीज़ें ग्राइंड कर ली हैं। अब इसमें ऐड करेंगे हम फ्रेश कर्ड लगभग पाँच चम्मच। अब इसे भी सभी चीज़ों के साथ अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। दही ज़्यादा खट्टी नहीं होनी चाहिए। तो फ्रेंड्स ये देखिए हमारी होटल वाली हरी चटनी बनकर तैयार हो चुकी है, वो भी सिर्फ एक मिनट में। इसके साथ तो कोई भी स्नैक या ब्रेकफास्ट बहुत ही मज़ेदार लगता है। ये चटनी आप फ्रिज में रखकर एक हफ्ते तक आराम से खा सकते हैं। तो इधर हमारे रोल भी अच्छे से स्टीम हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। तो अब हम गैस की फ्लेम ऑफ करेंगे और सभी रोल्स को एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे रोल सिर्फ पाँच मिनट में ही अच्छे से स्टीम हो चुके हैं। अब इसे हम गर्मा गर्म ऐसे कट कर लेंगे। फ्रेंड्स ये इतने सॉफ्ट बने हैं कि नाइफ़ लगाते ही आसानी से कट जा रहे हैं, आप देख सकते हैं। आप चाहें तो इसे ऐसे भी खा सकते हैं स्टीम मोमोज़ की तरह। बस मोमोज़ वाली लाल चटनी और हरी चटनी होनी चाहिए, तो इसके आगे मोमोज़ भी फीका लगेगा। ये देखिए मैं आपको उठाकर दिखाती हूँ। इसी तरीके से हम अपने सारे रोल काट कर तैयार कर लेंगे। यहाँ पर मैंने थोड़ी मोटे पीसेज कट करी हैं, आप चाहें तो पीस इसे पतली भी रख सकते हैं। तो बस इसे फ्राई करने के लिए हमें चाहिए होगा दो चम्मच तेल, घी या बटर, जो भी आपको पसंद हो उसमें आप इसे फ्राई कर सकते हैं। बट मैं यहाँ पर ऑयल ही यूज कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने तवे को पहले से हल्का सा गर्म करके रखा है। अब इसमें ऐड करेंगे हम दो चम्मच ऑयल और ऑयल को अच्छे से स्प्रेड कर देंगे तवे के ऊपर। इसके बाद हम सारे रोल तवे पर रख देंगे और इसको मीडियम फ्लेम पर ऐसे उलट पलट कर पका लेंगे ताकि रोल हमारे सब तरफ से अच्छे से फ्राई हो जाएं। आप चाहें तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं, बट मुझे ये ऐसे ही पसंद है क्योंकि ऐसे कम ऑयली रहता है। थोड़ी देर उलट पलट कर पकाने के बाद हम गैस की फ्लेम हाई कर लेंगे और इसे थोड़ा सा क्रिस्पी कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, थोड़ी ही देर में रोल हमारे अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, ऊपर से क्रिस्पी, अंदर से एकदम सॉफ्ट। और अगर आप इसे थोड़ा और कुरकुरा बनाना चाहते हैं तो इसे थोड़ी देर ऐसे उलट पलट कर पका लीजिएगा, या फिर गैस की फ्लेम ऑफ करके थोड़ी देर इसे तवे पर ही छोड़ दीजिएगा, जिससे कि ये और ज़्यादा कुरकुरे हो जाएंगे। बट मुझे ये ऐसी पसंद है, ऊपर से एकदम क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट। तो बस चलिए इसकी प्लेटिंग करते हैं। फ्रेंड्स, थोड़े से बेसन और कुछ सब्जियों के साथ आप ये हेल्दी और सुपर टेस्टी रेसिपी बना सकते हैं, वो भी सिर्फ दो चम्मच तेल में। बहुत ही कम समय और बहुत ही कम खर्च में बनने वाली ये हेल्दी रेसिपी आपको और आपकी फैमिली को बहुत ही पसंद आएगी। तो बस इसे हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे मोमोज वाली लाल चटनी और दही वाली हरी चटनी के साथ। इसके साथ ही रेसिपी बहुत ही मज़ेदार लगेगी। इसके आगे आप मोमोज़ खाना भूल जाएंगे। आप इसे टोमेटो केचप या टोमेटो सॉस के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करना। ऐसी रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बगल में बनी घंटी को ज़रूर दबाना। फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.